भारते टीम के ऐलराूंडर हार्दिक पांदया चोट के कारण वर्ल्डकब से भार हो गए वहीं अब हार्दिक पांदया की जगह भारते टीम के नई वाईस काप्टन के नाम का इलान कर दिया गया है रविवार को टीम इंडीया के सामने साफ्रिका के चुनाती होगी दोनों टीमों के बीच मुकाबला कॉलकाता के इडिन गार्डेंज में खिला जाएगा वही इस मुकाबले से पहले टीम इंडिया को बड़ा जटका लगा दरसल भार्टे टीम के ओल रांडर हार्टेक पांडिया चोट के कारण वर्ल कप से भार हो गए भोई चर्मा की लीडिंग वाली भारती टीम के लिए हार्दिक पांड़ा के भार होना सगड़ा छटका माना जा रहा है भारती टीम मैनेजमेंट ने हार्दिक पांड़ा की जगा नए वाइस काप्टन के नाम का एलान किया है दरसल भारती टीम के विकेट कीपर बल्ले बाज केल राहूल हार्दिक पांड़ा की जगा वाईस काप्टन के फुमिका में होंगे इसके अलावा तेज गेंद बाज प्रसेब कृष्णा को टीम का हिस्सा बनाया गया है भारती टीम सेमी फाइनल से पहले दो मुकाबले खेलेगी भारत और साउथ आफ्रिका के बीच मुकाबला 5 नमंबर को खेला जाएगा वहीं भारती टीम अपना आखरी लीग माच नीदलांस के खिलाफ खेलेगी भारत और नीदलांस के बीच मुकाबला 12 नमबर को दिल्ली के अरुन जेटली स्टेडियम में खेला जाना है केल राहूल 9 वंडे मैचों में भारते टीम की कैप्टेंसी कर चुके हैं फारते टीम को केल राहूल की लीडिंग में 6 जीत मिले हैं जब की 3 मैचों में सिक्षत का सामना करना पड़ा है इसके लबा केल राहूल आईपेल में लखनाओ सूपर ज्राइंट की कैप्टेंसी करते हैं साथ ही केल राहो पंजाब किंग की क्याप्टिंसी कर चुके हैं पर तलब है कि इस वर्ल्ट कब का पहला सेमी फाइनल 15 नवंबर को खेला जाना है इसके बाद 16 नवंबर को दूसरा सेमी फाइनल खेला जाएगा जबकि हमदबाद के नरेंदर मोधी स्टेडिया में 19 नवंबर को खितावी मुकाब्ला खेला जाना है इसमें आप भी क्याराय में कॉमेंट में जरूर दीजे बन रहे हैं मारे चैनल फाक्ट अंडिया स्पोर्स